आज अगर आप पूरी वीडियो में देखेंगे तो मेरी मॉडल आपको पूरी हैप्पी नज़र आएगी और ये इतनी एक्साइटेड थी मेरे से Makeup कराने के लिए कि इसकी हंसी ही नहीं बंद हो रही थी। तो स्टार्ट करते हैं अपना Makeup. तो मैंने सबसे पहले मॉइस्चराइज़र अप्लाई किया है एंड आप देखेंगे ना इनके फेस की हंसी कहीं जाने वाली ही नहीं है। तो अब मैंने मॉइस्चराइज़र अप्लाई करने के बाद में मैं इनके प्राइमर लगा रही हूँ। इनकी स्किन कॉम्बिनेशन थी तो प्राइमर भी मैंने कॉम्बिनेशन लिया है। एंड ये मेरी Makeup स्टूडियो की पैलेट है, इसमें से मैंने ऑरेंज कलर करेक्टर लिया है। ये देखो आप, इसकी नहीं स्माइल बंद होने वाली, वही ये नहीं Makeup करने देगी। <laughs> तो मैंने पूरे फेस पे करेक्टर को अप्लाई कर दिया है। ऑरेंज नहीं बोलेंगे इसको, येलो ही बोलेंगे, क्योंकि ऑरेंज जो कलर करेक्टर होता है, जिनकी बहुत ही डार्क कॉम्प्लेक्शन होता है जिनका, उनके हम अप्लाई करते हैं। और जो मीडियम स्किन वाले फेयर होते हैं उन पे हम थोड़ा सा येलोइश करते हैं। अब अब एक मैंने एक वेट ब्यूटी ब्लेंडर लिया है और उसे अच्छे से मैंने पानी से निचोड़ दिया है, बिल्कुल भी पानी नहीं रहने देना उसमें। अब हम पूरे कलर करेक्टर को अच्छे से ब्लेंड करेंगे, एकदम हमें जेंटली सॉफ्ट हैंड से अपना ब्लेंड करना है। एंड अब मैंने Makeup स्टूडियो की ही पैलेट में से जो थोड़ा सा इनकी स्किन टोन से एक शेड वाइट था वो मैंने अप्लाई किया है। अभी आप Makeup देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा इनका फेस पूरा ऐसे वाइट वाइट लग रहा है, बट जब हमारा पूरा Makeup कंप्लीट हो जाएगा तो आपको लास्ट में पूरा फाइनल लुक पता चलेगा। क्योंकि जब हम करते हैं कोई चीज़ हमें ज़्यादा, कोई चीज़ हमें कम, ऐसे ही फील होती है, बट रिज़ल्ट उसका एंड में आता है। अब मैं पूरे फेस पे अच्छे से बेस को ब्लेंड कर दूँगी। एंड हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो हमारा हाथ है वो हर ओर इक्वल चले, ऐसा ना हो कहीं प्रेशर ज़्यादा है कहीं प्रेशर कम है। हमें एक ही प्रेशर के साथ में काम करना है। और जब आप बेस को लगाएंगे तो नेक को एंड जो हमारे ईयर है उनको बिल्कुल भी कवर करना ना भूलें। अब मैंने थोड़ा सा फाउंडेशन लिया है ताकि जो ग्लो है वो और भी अच्छे से आ जाए और एकदम नेचुरल लुक आए। तो मैंने ब्लेंडर की हेल्प से ही पूरा अच्छे से लगा दिया है फाउंडेशन। एंड अब हम लिक्विड ब्लश लेंगे। आपने देखा ना तो ये पिंक है और ना ही ये बहुत ज़्यादा मैं बोलूँगी न्यूड टोन पे जा रहा है, जो इक्वल है बीच की टोन का है। एंड कंटोर भी हम साथ ही साथ कर लेते हैं, नोज़ कंटोर भी कर लेते हैं, फोरहेड भी। वैसे इनको कंटोर की ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं थी, बट एक फेस में एक शेप क्रिएट हो जाती है तो हमें ज़रूरत पड़ती है। अब वो कंटोर एंड ब्लश को ब्लेंड करने के बाद में मैंने फेस को थोड़ा सा हाईलाइट किया है एंड में, ताकि फीचर्स और भी उभर के आए।
ये मैंने बनाना पाउडर लिया है रेवोल्यूशन का, जिसे मैं अंडर आइज़ और जो हमारे हाईलाइट एरिया है जैसे नोज़ है, फोरहेड है हम एंड हमारे चिन एरिया है, तो हम देखिए किस टाइप से अच्छे से हमें बनाना पाउडर को लगाना है एंड उसे हम स्टे रहने देंगे। एंड जो दूसरा ट्रांसलूसेंट पाउडर है उससे हम बेस को सेट करेंगे। अब हम कुछ सेकंड के लिए स्टे रहने देते हैं ऐसे ही एंड लास्ट में हम एक बड़ा ब्रश लेके डस्ट आउट करेंगे। और मेरा फ़ोन बंद हो गया था जिसकी वजह से जो मैं Eyemakeup की वीडियो नहीं बना पाई हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मैं ज़रूर ये Eyemakeup पूरा ट्यूटोरियल डालूँगी। तो लैशेज़ मैंने लगा दिया यहाँ पे एंड इनर कॉर्नर को मैंने हाईलाइट कर दिया है और लिपस्टिक का भी मैंने बहुत ही न्यूड सा शेड लिया है क्योंकि जो इनकी ड्रेस है वो रेड कलर की है। तो ये मेरा फाइनल लुक है मेरी मॉडल का। I hope आपको ये लुक पसंद आया। और हाँ, आप इस लुक को रिक्रिएट कीजिए, जब तक आप खुद प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक आप नहीं कर पाएंगे। और हाँ, चलते चलते चैनल को Subscribe करना ना भूलें।